एक समाधान लगने वाली हर परिस्ति थी समाधान नहीं होती और समस्या लगने वाली हर परिस्ति थी समस्या नहीं होती तो क्या एक समस्या है और संभावना क्या है ये कुछ ऐसा है मिशिगन, अमेरिका में एक चिडिया थी और सर्दियां शुरू होने वाली थी ये दक्षन में गर्म जलवाईू में जाने का समय था पर वो बहुत खुश थी और आसपास चहक रही थी उसने इनसानों के साथ समय बिताया था क्योंकि कई लोग ट्वीट कर रहे थे तो वो भी ट्वीट करने लगी और उसने दक्षन की ओर उड़ने में देरी कर दी जब ठंड में चीज़ें जमने लगी तब उड़ने की कोशिश में पंक जम गए और वो गिर गई तब एक गाय वहां से गुजर रही थी और उसने आप गायों को जानते हैं उसका गोबर ठीक चड़िया पर गिरा गोबर की गर्माहट में चड़िया धीरे धीरे ठीक हो गई और बहुत खोश हुई और गोबर में से ही फिर चहकने लगी एक भूखी बिल्ली वहां से गुजरी उसने आवाज सुनी और गोबर हटा कर चड़िया को खा गई तो आप पर गंदगी डालने वाला हर इंसान आपका दुश्मन नहीं होता और गंदगी से बाहर निकालने वाला हर इंसान दोस्त नहीं होता बात बस ये है कि अगर आप सक्षम हैं अगर आपने खुद को इतना समर्थ बनाया है कि चाहे जो भी हो आप उसे अपने लिए एक अच्छी संभावना बना पाते हैं क्योंकि जीवन हम पर जो कुछ फेकता है वो हमेशा हम नहीं चुनते हम कुछ अध तक उसे संभालने की कोशिश करते हैं पर हम पूरी तरह से नहीं चुन पाते जीवन हम पर हर तरह की चीज़े उचाल सकता है पर हम उससे क्या बनाते हैं वो सौ प्रतिशत हम पर है अगर ये एक आयाम हम अपने हाथ में ले ले कि जीवन मुझ पर चाहे जो भी फैंके मैं उसे अपने लिए एक जबरदस्त प्रक्रिया बना दूँगा जीवन चाहे जो फैंके जीवन चाहे जो भी फैंके आप उसे एक संभावना बना देंगे आप किसी भी चीज़ को समस्या नहीं बनाएंगे क्योंकि आप समस्या नहीं है ये विकल्प हर इंसान के पास है हर परिस्थिती में हर परिस्थिती यानि हमारे पूरे जीवन में बस परिस्थितियां और परिस्थितियां ही होती है किसी इस्थिति को संभाल न पाने पर आप उसे समस्या कह देते है जो चीज आपके लिए समस्या है वो शायद किसी दूसरे के लिए एक शांदार संभावना हो आम तोर पर होती भी है है न, जीवन में कोई समस्याएं नहीं है, बस परिस्थितियां है आप उन्हें एक संभावना बना सकते हैं या एक समस्या आप खुद भी अपने आप में एक संभावना या समस्या बन सकते हैं ये हर इंसान चुन सकता है पर चुन पाने के लिए आपको खुद में एक खास तरीका लाना होगा अगर आप अपने भीतर, संभाव, संतुलन और उल्लास की अवस्था में हैं तब जीवन आप पर चाहे जो फैंके, आप उसे एक शांदार संभावना बना देंगे जीवन हर तरह की भायानक चीजे फैक सकता है, जीवन को कम करके मत आखिये, ये काफी कुछ कर सकता है ये आपके साथ हर तरह की चीज कर सकता है, जिस समय आपको उमीद भी नहीं होगी, ये कुछ ऐसा फैक देगा, जिसकी आपने कलपना नहीं की होगी आप जितने सक्रिय होते हैं, उतनी अजीब चीज़ें आपके साथ होती है तो ये कंट्रोल करने की कोशिश करने के बजाए, कि जीवन को क्या देना चाहिए खुद को ऐसे समर्थ बनाईए, कि ये चाहे जो भी फैंके, आप उसे एक शांदार संभावना बना देंगे अगर ये चीज़ इनसान में हो जाती है, तब हर परिस्थिती एक संभावना होगी जब हर परिस्थिती एक संभावना बन जाती है, तो ये इनसान एक संपून जीवन में खिल उठेगा और यही हर जीव की आकांख्षा है कि किसी तरह वो एक संपून जीव बन जाए कर दो कर दो